Hey, welcome back. I am Dharmendra sir from DSL spoken Dr. Mukherjee Nagar Delhi. मेरे प्यारे दोस्त, अब ना आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस करवाने की सोच रहा हूं मैं। अब मैं चाह रहा हूं कि स्पोकन क्या प्रैक्टिस शुरू कर दीजिए। अब थोड़ा सा मेरे साथ ना बस बोलना शुरू कर दीजिए। अब धीरे धीरे मैं सेंटेंस दूंगा, स्ट्रक्चर दूंगा, एक स्ट्रक्चर दूंगा और उस पर हजारों सेंटेंस आपको फ्रेम करना है और उसको याद करते हुए चलना है, क्योंकि स्पोकन का एक ही फंडा है और वो फंडा ये है कि जब तक बोलोगे नहीं तब तक बोलना आएगा नहीं। हे, जब तक बोलोगे नहीं तब तक बोलना आ, आएगा ही नहीं, क्योंकि जब तक ये माउथ बंद रहेगा स्पोकन बंद रहेगा, गला फाड़ोगे नहीं निकलेगा नहीं। तो ये सब फंडे हैं जो आपको जानना है। तो कभी भी कुछ भी बोलना चाहते हो तो पहले बोलने की प्रैक्टिस करो। सब कुछ पढ़ाऊंगा, एक एक वर्ड का प्रोनाउंसिएशन पढ़ाऊंगा, एक एक वर्ड का साउंड पढ़ाऊंगा, एक एक सेंटेंस स्ट्रक्चर दूंगा, सब कुछ कराऊंगा। बस धीरे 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 जैसे दे रहा हूं बस उसको याद करते चलो, फिर मैं सिस्टमेटिक आपको ढाल लूंगा। मुझे पता है कैसे क्या करवाना है आपको। बस मेरे साथ इस चीज को देखिए और पढ़ने का प्रयास कीजिए। देखिए इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है। पहला वर्ड है फॉन्ड ऑफ, आपको दिख रहा होगा। मेरे साथ जितना मैं बोलूं आपको दोहराते रहना है। फॉन्ड ऑफ, फॉन्ड ऑफ, इसको फाउंड नहीं बोलना, फॉन्ड ऑफ, फॉन्ड। इस तरह से आपको बोलने का प्रयास करना है। इस तरह से आप बोलेंगे फॉन्ड, है ना, फॉन्ड ऑफ। तो फॉन्ड ऑफ का मतलब होता है शौकीन होना, किसी चीज का शौक रखना। फॉन्ड, फॉन्ड ऑफ, शौक रखना, शौकीन होना। तो फॉन्ड देख रहे हो आप, तो फॉन्ड ऑफ शौकीन होना, तो फॉन्ड देख पा रहे हो, तो फॉन्ड ऑफ किसी चीज का शौकीन होना, शौक रखने को फॉन्ड बोलते हैं। तो फॉन्ड ऑफ शौकीन होना। अब किसी भी चीज का आपके पास शौक है, शौकीन है, आदत है, तो फॉन्ड ऑफ का प्रयोग आप कर सकते हैं। अब देखो इसको कैसे बोलने के लिए क्या लगाना पड़ेगा, तो आपको इज एम आर का प्रयोग करना है। फॉन्ड ऑफ चूंकि एक एडजेक्टिव है, जिस प्रकार बोलते हो ना you are beautiful, she is beautiful, बोलते हो ना you are handsome, he is handsome, उसी प्रकार फॉन्ड ऑफ का मतलब शौकीन होना, तो ही इज फॉन्ड ऑफ, वह शौकीन है, तो ही इज। यहां पे इज एम आर की जगह आप वाज वर का भी प्रयोग कर सकते हो। इज एम आर जहां भी आएगा वहां वाज वर, जहां पे डूड आ जाएगा वहां पे डीड, जहां पे इज एम आर आएगा वहां पे वाज वर भी आ सकता है। अंतर बस इतना होगा, इज एम आर प्रेजेंट और वाज वर पास्ट, ठीक है। नाउन या V one plus I N G plus other word, या तो फॉन्ड ऑफ के बाद नाउन का प्रयोग करें या फिर आईएनजी का प्रयोग करें। आईएनजी का मतलब हो गया जो आईएनजी से गो का गोइंग होता है उसे आईएनजी फॉर्म कहते हैं। जैसे मैं बोलूं मैं कॉफी का, मैं कॉफी की शौकीन हूं, मैं कॉफी का शौकीन हूं, तो I am fond of coffee. अब कॉफी की जगह मैं क्रिकेट का शौकीन हूं, तो I am fond of cricket. मैं फुटबॉल का शौकीन हूं, I am fond of fond of football, है ना। मैं लिखने का शौकीन हूं तो I am fond of writing, बात समझ पा रहे हो, I am fond of writing. वह पढ़ाने की शौकीन है तो she is fond of teaching.
मैं पढ़ाने का शौकीन हूं तो I am fond of teaching. अब मेरे साथ बोलिए, आप, आपके लिए मैं क्या हूं, यू, और आप मेरे लिए यू हैं, ठीक है। तो मैं बोलूंगा I am fond of teaching, तो आपको बोलना है yes sir you are fond of teaching, है ना। तो मैं बोलूंगा आई, आपको तुरंत रिस्पॉन्ड करना है। मैं क्वेश्चन पूछूंगा am I fond of teaching, तो आप बोलना है yes you are fond of teaching. तो चलिए जब, जब आप तैयार हो जाइए, मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं, am I fond of teaching, बोलिए हाँ हाँ, yes you are fond of teaching, ठीक है। इस तरह से हमेशा इसको प्रैक्टिस करना है। तो जब आप किसी चीज को क्वेश्चन पूछते हो, इसका मतलब कि सामने वाले से कंफर्म करते हो। हम आपसे पूछें कि are you fond of teaching, are you fond of teaching, तो आप, आपको जवाब देना है <coughs> सॉरी मैं जवाब दूंगा yes you are fond of teaching या yes I am fond of teaching. तो यू का जवाब आई में और आई का जवाब यू में, इस तरह देना है, है ना। वह पढ़ाने की शौकीन है तो she is fond of teaching. तो या तो आप I N G लगा सकते हैं या तो आप नाउन का प्रयोग कर सकते हैं। तो I hope यह structure समझ में आपको आ गया है फॉन्ड ऑफ का। तो फॉन्ड ऑफ में शौकीन या तो नाउन लगाइए, I am fond of coffee, I am fond of tea, tea, है ना, he is fond of book, he, he is fond, कुछ भी आप जो मन करे बोल सकते हो। अगला देखिए structure, मैं अब देखो सीक ऑफ या fed up. Fed up with का प्रयोग हमने एक बार और चर्चा किया था। फेड अप विथ उब गया हूं या तंग आ गया हूं। नहीं लिख कहते हो यार मैं ना पढ़ते पढ़ते तंग आ गया हूं, लिखते लिखते तंग आ गया हूं, एक कलम से उब गया हूं, चश्मा से उब गया हूं, है ना। तो जिस चीज से आप उब गए, मोबाइल मुझे उबा दिया है, मोबाइल से उब गया हूं, तो जिस चीज से आप उब गए हैं, तंग आ गए हैं, वहां पे फेड अप का प्रयोग कर सकते हैं या सीक ऑफ का प्रयोग कर सकते हैं। सब्जेक्ट देना है इज एम आर प्रेजेंट में और वाज वर पास्ट में। सीक ऑफ या फेड अप विथ, ये सब फ्रेज हैं, स्पोकन फ्रेजेस बोलते हैं इसे। इसको आपको याद कर लेना है और बोलचाल में डे टू डे यूज करना है। यहाँ पे दो एग्जाम्पल से काम नहीं चलेगा, हजारों एग्जाम्पल फ्रेम करना है तब बोलना आएगा। मैं अपनी जिंदगी से तंग आ गया हूं, I am sick of my life, I am sick of my life, I am fed up of my life. देख रहे हो, I am fed up of my life, तो fed up with my life, तो I am fed up with my life. She is fed up with her life, तो सी होगा तो हर, ही होगा तो हिज, तो he is fed up with his life, you are fed up with your life, I am sick of my life, he is sick of his life, you are sick of your life. इस तरह से बोलना है। आप इस व्यापार से उब, उब गए हैं, है ना, आप इस व्यापार से उब गए हैं, you are sick of, you are sick of this job. यहाँ पे आप है तो यहाँ पे हम लोग क्या बोलना है, यू, इसके स्थान पे क्या बोलना है, आर। तो you are sick of this job, he is sick of this job, वह इस व्यापार से उब गई है, तो she is sick of this job. तो सिक ऑफ या फिर फेड अप विथ, है ना, जैसे I am fed up of this pen, तो I am fed up with this pen, है ना, सिक ऑफ और फेड अप विथ, तो I am fed up with this pen, है ना, I am sick of this pen, है ना। तो किसी भी व्यक्ति के साथ भी आप प्रयोग कर सकते हैं। तो इस तरह से फेड अप का प्रयोग आप, I am fed up with this mobile, I am sick of this mobile, तो आप देख रहे हो, तो सिक ऑफ या फिर fed up with, I am fed up with this mobile, he is sick up, he is sick of this mobile, I am fed up with this mobile. इस तरह से आप प्रयोग बेहतर तरीके से कर सकते हैं। अगला कॉन्सेप्ट देखिए और यहाँ पे सीखने का प्रयास कीजिए। डियर टू का मतलब होता है प्यारा लगता है या फिर अच्छा लगता है। स्ट्रक्चर सबका सेम दे रहा हूं, इज एम आर प्रेजेंट में और वाज वर पास्ट में, तो आप फील कर पा रहे हैं इसको। तो subject plus is am are dear to के बाद कोई ना कोई नाउन या ऑब्जेक्ट लगाना है या फिर अदर वर्ड लगा देना है। मेरा परिवार मुझे अच्छा लगता है, my father is dear to me, my mother is dear to me, my wife is dear to me, my friend is dear to me. तो जो अच्छा लगता है वहां प्रयोग कर सकते हैं। यह शहर मुझे अच्छा लगता है, this city is dear to me, Delhi is dear to me, Mumbai is dear to me, Kolkata is dear to me, Patna is dear to me. तो इस तरह से डियर टू का मतलब हो गया अच्छा लगना, प्यारा लगना। आप इसको प्रयोग करके बोल सकते हो। देखो बोलने के लिए मुंह तो खोलना पड़ेगा, बोलने के लिए याद तो करना पड़ेगा, तभी आपको बेहतर बोलना आएगा। अगला देखिए आइदर और, या तो बोलते हैं या तो दो में से कोई एक, या तो या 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 दो में से कोई एक। हम नहीं बोलते आइदर यू और आई, या तो तुम या मैं, है ना। तो यहाँ पे आइदर और का प्रयोग आप कर सकते हैं, या तो चाय पियो या फिर कॉफी, आइदर टेक टी और कॉफी, आइदर टेक टी और कॉफी। इसके लिए आइदर और का मैं एक एक डबल स्ट्रक्चर, बड़ा सा स्ट्रक्चर DSL English पर पढ़ा दूंगा, आज ही हो सकता है पढ़ा दूं, तो इसको आप ध्यान दीजिएगा। आइदर और, आइदर और का बड़ा सा स्ट्रक्चर होता है, है ना। तो इस तरह से इसका एक क्लास ही दे दूंगा तो समझ में आपको आएगा। यहाँ पे चूंकि स्पीकिंग है, ज्यादा पढ़ाऊंगा तो फिर ज्यादा माइंड लगेगा, इसलिए फाउंडेशन के लिए आप DSL English पे रात को 9 बजे जाएंगे, है ना। तो या तो चाय पियो या फिर कॉफी, या तो अभी और फिर कभी नहीं, आइदर नाउ और नेवर, आइदर नाउ और नेवर, या तो अभी या फिर कभी नहीं। तो आइदर नाउ और नेवर, या तो मैं जाऊंगा या तो तुम जाओगे, आइदर आई, आइदर आई गो और you go. इस तरह से आप प्रयोग कर सकते हैं और बेहतर अंग्रेजी को बोल सकते हैं। आगे देखिए पोज ऑफ। पोज ऑफ का मतलब होता है बना फिरता है या बने फिरते हो। नहीं बोलते हो तुम अपने आप को नेता बने फिरते हो, वह अपने आप को नेता बनाए फिरता है, वह गायक बना फिरता है, वह जिम्नास्टिक बना, तो कुछ भी आप प्रयोग कर सकते हो। जैसे इसमें भी पोज फॉर प्रेजेंट का प्रयोग यहाँ पे इजे मार्क की आवश्यकता नहीं है। वह डॉक्टर बना फिरता है, he poses for a doctor, he poses for a doctor. आप नेता बने फिरते हो, you pose for a leader, you pose for a leader. तो आप नेता बने फिरते हो, you pose for a leader. वह डॉक्टर बना फिरता है, he poses for a leader. इस तरह से आप प्रयोग इसका कर सकते हो और आपके लिए अंग्रेजी आसान हो सकता है। वह नेता बना फिरता है, वह गायक बना फिरता है, वो, वो कुछ भी आप बोल सकते हो, वो स्टूडेंट बना फिरता है, वो टीचर बना फिरता है। तो इस तरह से आप बेहतर प्रयोग कर सकते हो। आपके लिए एक क्लास, ये 5-10 जो स्ट्रक्चर मैं आपको दे रहा हूं, यह स्ट्रक्चर बिल्कुल गेट बाई हर्ट होना चाहिए। अंग्रेजी बोलने के क्रम में आपका माउथ रुकना नहीं चाहिए और जितना याद करोगे, जितना प्रैक्टिस करोगे, उतना बेहतर स्पोकन आपका हो सकता है। धीरे धीरे प्रैक्टिस करना है, बोलने का प्रयास करना है, जरूर आ जाएगा, कोशिश करिएगा। फिर मैं आपको Online class दे करके बोलना सिखा दूंगा। बस कुछ दिन की बात और है, जल्दी समय आने वाला है, जरूर सिखाऊंगा। तो इस तरह से आप इसको देखिए।
बार बार देखिए, कान में ला के देखिए, वोकैबुलरी सुनते रहिए जो हमने अलग से आपके बनाया है चैनल। अगर आप एग्जाम की तैयारी करते हैं तो DSL learning पर जरूर जाएं और बेहतर के लिए काम करें। फिर से मिलते हैं आपके साथ नए वीडियो में। Thank you very much.